हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल ExamOri पर। दोस्तों आज हम बात करेंगे ALLHABAD HIGH COURT APS 2021 से जुड़ी कुछ बातें। दोस्तों आप सबको पता है कि आपकी जो आंसर की है वो आ चुकी है और आप सब में से बहुत सारे बच्चों ने अपनी आंसर की चेक भी कर ली होगी। बहुत सारे बच्चों को परेशानी भी हो रही है। जाहिर सी बात है कि परेशानी आपको होगी क्योंकि इस बार जो एनटीए द्वारा आंसर की जारी की गई है वो काफ़ी जो है उलझाऊ है। आपको अ, मैं एक शॉर्ट में बता देता हूं कि आपको किस तरीके से अपनी आंसर की चेक करनी है। देखिए, जब आप उसके वेबसाइट पे जाएंगे एनटीए की, तो वहाँ पे आपको दो, अ, पीडीएफ आपको डाउनलोड करने को मिलेगा। पहला जो पीडीएफ है आपकी रिस्पॉन्स शीट है, ठीक है, और जो दूसरा पी, अ, पीडीएफ है वो, अ, एनटीए के द्वारा, अ, करेक्ट ऑप्शन ना, सीओ करेक्ट ऑप्शन की वहाँ पे आपको एक सीट मिल जाएगी। तो उसमें से क्वेश्चन आईडी दी हो, दी होगी, जैसे इसमें क्वेश्चन आईडी दी होगी, इस क्वेश्चन आईडी का कौन सा आंसर आईडी है, आंसर आईडी सही है। तो यही आंसर आईडी अगर आपके इस वाले, अ, इस वाले क्वेश्चन, मतलब, अ, क्वेश्चन आईडी, सबसे पहले आप क्वेश्चन आईडी मैच कर लेंगे, उसके बाद अगर ये आंसर आईडी आपके आंसर से मैच कर रही है तो मतलब आपका वो क्वेश्चन सही है, ठीक है। और अगर इसका आंसर आईडी आपके आंसर से नहीं मैच कर रही है तो मतलब वो आपका आंसर गलत है। तो अब सबसे बड़ी जो, अ, दिक्कत है, प्रॉब्लम है, वो ये है कि सर एक ही फ़ोन में हम कैसे, अ, दोनों, अ, पीडीएफ को ओपन करके, ये काफ़ी जो है कि एक उलझाऊ काम है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आपके पास दो तीन मेथड, अ, अवेलेबल हैं। तो आप इसके लिए क्या कर सकते हैं, देखिए जो सबसे पहला तरीका आप, अ, यूज़ कर सकते हैं वो आप क्या, क्या कर सकते हैं कि आप दो फ़ोन ले लीजिए, ठीक है, दो फ़ोन ले लीजिए, दोनों फ़ोन में अलग-अलग दोनों पीडीएफ ओपन करके चेक कर लीजिए, ठीक है। नहीं तो आपके पास एक पीसी है और एक फ़ोन है तो एक पीसी में ओपन कर लीजिए, एक फ़ोन में ओपन कर लीजिए। दूसरा तरीका आप ये कर सकते हैं कि आप जो है क्या करिए, एक का आ, आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिए, जो एनटीए की तरफ से दिया गया है उसका आप प्रिंट आउट निकलवा लीजिए और दूसरा अपने फ़ोन में आराम से चेक कर लीजिए, दोनों को मैच करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। और बहुत सारे बच्चों ने तो अपने आंसर्स देख लिए हैं और बहुत सारे बच्चों के मेरे पास डाटा भी आ गए हैं। लगभग अस्सी नब्बे बच्चों के मैंने, अ, जो डाटा है उसको काफ़ी, अ, क्लो-, अ, नज़दीक से उसको मैंने एनालिसिस किया है। बहुत सारे, उम, बच्चों से मैंने डायरेक्ट बात की है और कुछ से फ़ोन कॉल्स पे, ठीक है। कुछ दोस्तों के भी, अ, मतलब फ़ोन से मैंने बात की है कि उनके स्कोर, अ, क्या बन रहे हैं और उनकी जो टाइपिंग स्किल उनकी कैसी गई। तो इन सारी चीज़ों से, अ, सारी चीज़ों को हम आपके सामने, अ, अप-, अ, रखेंगे और एक अपना एक प्रिडिक्शन बताएंगे आपको कि किस तरीके का जो है कि आपको यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिल सकता है, ठीक है। अ, बहुत सारे बच्चों को ये कट ऑफ पसंद नहीं आएगा, पसंद इन द सेंस कि आपको लगेगा कि ये कट ऑफ बहुत कम है या ये, या फिर ये कट ऑफ बहुत ज़्यादा है। तो दोस्तों आप भी अपनी कट ऑफ एक प्रिडिक्ट करके कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, ठीक है, आपका भी वेलकम किया जाएगा, ठीक है। अ, क्योंकि सबकी अपनी अलग-अलग, अ, सोच होती है, अलग-अलग राय होती है, अलग-अलग ओपिनियन होता है। तो किसी का ओपिनियन, अ, बिल्कुल जानना ज़रूरी है, जानना चाहिए भी। तो इसीलिए सब लोग आप अगर आपको लगे कि नहीं ये ये नहीं हो सकता तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी जो है कट ऑफ आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम सीधे मुद्दे की बात करते हैं। तो जो हमारा मुद्दा है, मुद्दा क्या है कि हमें इसकी एनालिसिस थोड़ा सा कर लेते हैं कि किस तरीके से का। आप देख सकते हैं सबसे पहले आपका जो एग्ज़ाम हुआ था प्री का एग्ज़ाम, ठीक है। तो आपका जो प्री का एग्ज़ाम हुआ था उसमें क्या था कि आपका एक वन फिफ्टी मार्क्स का एक एग्ज़ाम हुआ था, प्लस फिफ्टी मार्क्स का एग्ज़ाम हुआ था, प्लस फिफ्टी मार्क्स का। अब आप सबको पता है कि ये क्या क्या चीज़ था। देखिए अब 150 का जो आपका 150 मार्क्स का एग्ज़ाम हुआ था, ये किसका हुआ था? आपका रिटर्न हुआ था। 50 मार्क्स का आपका जो हुआ था वो पिटमैन बुक से आई थी। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ये जो है रिटर्न का हुआ था, ये पिटमैन बुक का था ना, शॉर्ट हैंड, और ये था आपका टाइपिंग जो कि जजमेंट फॉर्मेटिंग के साथ मिली थी। अगर इस हम टोटल को ऐड करते हैं तो ये किसके इक्वल जाता है, वन सॉरी टू फिफ्टी, ये टू फिफ्टी के इक्वल जाता है, ठीक है। चलिए मान लेते हैं हम तीन चार बच्चों का एक एक मार्क्स लेते हैं और उस पर थोड़ा सा एनालिसिस करते हैं कि किस तरीके का आपका जो मार्क्स है वो ओवरऑल बन रहा है, ठीक है। तो चलिए इसको थोड़ा समझने का प्रयत्न कर प्रयत्न करते हैं, ठीक है। जैसे मान लेते हैं हमने यहाँ पे एक दो तीन चार बच्चे ले लिए, ठीक है। अगर पहले बच्चे ने इसमें मान लेते हैं कि वो 95 पाता है और इसमें मान लेते हैं कि वो पाता है 45 और इसमें मान लेते हैं वो 30 पाता है, ठीक है। दूसरा बच्चा है, इसमें वो 90 पाता है, इसमें वो इसमें वो मान लेते हैं वो 48 पाता है, इसमें मान लेते हैं वो 25 पाता है, ठीक है। तीसरा बच्चा है, मान लेते हैं इसमें वो 85 पाता है, इसमें वो 48 पाता है और इसमें वो 30 पाता है। एक और बच्चा है चौथा, मान लेते हैं कि इसमें वो 80 पाता है, इसमें वो 45 पाता है और इसमें वो 40 पाता है, ठीक है। इस तरीके से मान लेते हैं एक और पांचवा बच्चा अगर हम ले लें तो रैंडमली हम ये ले रहे हैं, मान लेते हैं इसके 100 मार्क्स हैं और इसमें वो 45 पा रहा है और इसमें वो 25 पा रहा है। अगर हम इन सबको ऐड करेंगे तो देखिए क्या स्कोर आपका निकल के आ रहा है। आई होप कि इतने सारे मार्क्स में से बहुत सारे बच्चे अपने आप को यहाँ पे आ, उन्हें लगेगा कि उनका भी मार्क्स इसी तरीके से कुछ आ रहा होगा, ठीक है। तो मान लेते हैं अगर इसको हम ऐड करेंगे ऊपर वाले का तो ये आपका हो जाएगा ज़ीरो और ये 170 आ जाएगा, ठीक है। दूसरे को अगर हम ऐड करें तो ये ये आ जाएगा थ्री और सिक्स और, और ये हो जाएगा सिक्स और वन सिक्सटी थ्री, ठीक है। इसको अगर हम ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री और यहाँ पे हो जाएगा आ, ये भी आपका हो जाएगा 163, ठीक है। और नीचे वाले को अगर हम ऐड करें तो ये आपका हो जाएगा 5 और यहाँ पे 165। अगर इसको हम ऐड करते हैं तो ये आपका हो जाएगा 145 और 550 और 170। आप देख सकते हैं किस तरीके का आपके मार्क्स बन रहे हैं। अगर आप 100 भी पा रहे हैं और इस तरीके का है तो आप 170 पा रहे हैं, आप 95 पा रहे हैं और इसमें पिटमैन बुक में 45 और इसमें 30 पा रहे हैं, तो आप इन सबका मार्क्स देख रहे हैं कि ये किसके आसपास, ये आपके जो मार्क्स हैं एक एवरेज जो है कि वो किसके आसपास घूम रहा है। ये एवरेज नहीं है, ये ठीक ठाक एवरेज है, ठीक है। तो ये ये किसके आसपास घूम रहा है, तो ये जो है कहीं ना कहीं अगर हम इन सबका एवरेज लें तो ये कहीं ना कहीं आपकी 165 के आसपास ये घूम रहा है। और यही मेरा प्रेडिक्शन है कि ये जो 165 है यही आपकी कट ऑफ मतलब डिसाइड करेगी, यही मार्क्स जो है आपकी कट ऑफ को डिसाइड करेगी, है ना। मैं बहुत ज़्यादा नहीं बता सकता हूँ क्योंकि मैंने जो प्रिडिक्ट किया है, मैंने जो एनालिसिस किया है, मैं वही आपको बताऊंगा। ना ही अगर आपको ये बहुत ज़्यादा लगे या आपको ये कम लगे तो आप जो है कमेंट सेक्शन में बताइए कि नहीं आपके हिसाब से कितनी हो रही है। आपने भी अपने दोस्तों से बातचीत की होगी तो आपको भी कुछ ना कुछ अंदाज़ा लगा होगा। बिल्कुल आपका स्वागत है, आप कमेंट सेक्शन में बताइए। लेकिन मुझे जो मैंने बात की, मैंने जो चीज़ें को एनालिसिस की, तो उस हिसाब से मुझे ये एक स्कोर लग रहा है तो मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए अब हम कट ऑफ की तरफ देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज आपकी एक जो प्रिडिक्शन, ये कट ऑफ नहीं कह सकते, इसको प्रिडिक्शन कहेंगे, तो ये कितनी आपकी जा सकती है, ठीक है। चलिए जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर हम बात करें जनरल की, ठीक है, अगर हम जनरल कैटेगरी की बात करें तो जनरल कैटेगरी में वही आपका जो स्कोर है 160 से 165 के बीच में रहेगा। ओबीसी की बात करें ज़्यादा अंतर नहीं रहेगा आपकी। अगर ओबीसी की हम बात करें तो यहाँ आपका रहेगा 155 से 160 के बीच में, ठीक है। ये 62 भी हो सकता है, ठीक है। अगर हम एससी कैटेगरी की बात करें तो इनका भी आप सब में पाँच पाँच कम कर लीजिए, one fifty to one fifty five, है ना। देखिए एक मेरा प्रोडिक्शन है, ये कोई कट ऑफ नहीं है, लेकिन इसी के आसपास मुझे होप है कि इसी के आसपास आपकी जो कट ऑफ है वो काफ़ी हद तक मिलेगी, ठीक है। और अगर आपकी हम एसटी कैटेगरी की बात करें तो इनकी जो कट ऑफ है 145 टू 150 के आसपास देखने को मिलेगी। वुमेन कैटेगरी की अगर हम बात करें तो वुमेन की जो कट ऑफ है वो भी कहीं ना कहीं 150 टू 157 के आसपास मिलेगी, ठीक है। और एक सर्विसमैन की जो कट ऑफ है वो जो है आपकी 140 टू 145 के बीच में मिलेगी। दोस्तों यहाँ पे आपका ये जनरल कट ऑफ हो सकता है 155 टू 160 भी हो सकती है, बट मुझे जो लगा कि नहीं, इतना आपकी मिनिमम आपकी प्रीलिम्स की जो कट ऑफ है वो इसी इतना आपकी कम से कम जाएगी, ठीक है। क्योंकि बहुत जगह के बच्चों की जो टाइपिंग है उन्हें दो दो तीन तीन बार मौके मिले हैं, तो वो जो है कि उसमें काफ़ी कुछ इम्प्रूव कर लिए हैं। तो इस हिसाब से ये जो आपकी कट ऑफ है, और यही मुझे लगता है कि आपकी ओरिजिनल जो, अ, कहने, कह सकते हैं कि प्री की जो कट ऑफ है वो इससे काफ़ी हद तक मैच करेगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को पसंद आई हुई तो लाइक करें, ठीक है, और हमसे जुड़ जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, शुक-, शुक्रिया।